नमस्कार, न्यूज फ्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की ओर। शाहपुरा कस्बे के चौपड़ में स्थित बोरिंग से पानी सप्लाई के पाइप संबंधित जलदाय विभाग के द्वारा जमीन के नीचे दबाने के बजाय ऊपर रोड पर ही खुले में छोड़ रखा है, जिससे आने जाने वाले व्यक्तियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। जिसमें सबसे ज्यादा परेशानी अमृतसर दरवाजे के पास में रोड के ऊपर पड़े बोरिंग पाइप से है, जिसके कारण आए दिन हादसे होते रहते हैं। कई बार दोपहिया वाहन सवारी सहित गिर जाते हैं, जिससे उनके गहरी चोटें भी आई हैं। यहाँ तक इस मार्ग से जाते वक्त जनप्रतिनिधि भी गिरते गिरते बच चुके हैं, जिसको लेकर के संबंधित प्रशासन को कई बार अवगत भी कराया गया, परंतु उनके द्वारा इस तरह कोई भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। और वहीं रोड पर बोरिंग के पाइप होने से साफ सफाई करने में भी स्थानीय लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। कुछ पाइप की स्थिति तो यह है कि वह नालियों के ऊपर से भी रह जाते हैं, जिससे कई महीनों से नालियों की सफाई भी नहीं हो पा रही है, जिससे वहां पर नालियों में गंदगी जमा हो रही है। इसके संबंध में स्थानीय लोगों के द्वारा बार बार जलदाय विभाग को अवगत कराया गया कि बोरिंग के पाइपों को जमीन के अंदर दबा दिया जाए, परंतु संबंधित प्रशासन इस ओर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा है और बेरुखी रवैया अपनाए बैठा है। यहाँ का स्थानीय जलदाय विभाग और उनके कारिंदे पता नहीं कौन सी मैकेनिकल इंजीनियरिंग करके आए हैं। अन्य शहरों में पाइप जमीन के नीचे दबाए जाते हैं और यहाँ सड़क के ऊपर ही डालकर दुर्घटना का आमंत्रण जलदाय विभाग द्वारा ही दिया जा रहा है।